Hello friends, I am Nisha Nisha food crush में आप सबका स्वागत है। आज निशा की रसोई में बनाने जा रहे हैं holi special का, masala kaju, जो कि बहुत tasty और बहुत डिलीशियस होते हैं। इन्हें महीनों तक आप स्टोर करके रख सकते हैं, तीन से चार महीने ये इसी तरह फ्रेश रहेंगे। किसी भी कंटेनर में आप भर कर रख दीजिए, कभी भी ट्रैवल में ले जाइए या फिर कोई गेस्ट आए, फटाफट बाहर से लाने की जगह आप अपने हाथ का बना हुआ खिलाएंगे तो वो अलग ही खुशी होगी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने डेढ़ कटोरी मैदा ले लिया है छन्नी से छान कर, और उसके बाद आधा चम्मच अजवाइन डाला है, आधा चम्मच इसमें नमक डाली हूँ। और यहाँ पर इसको और क्रिस्पी और tasty बनाने के लिए दो चम्मच मैं इसमें सूजी डालूंगी। आप सूजी चाहें तो छोड़ भी सकते हैं, मगर सूजी डालने से इसका टेस्ट और बढ़ जाता है। और अच्छे से हमें इन सब चीज़ों को मिक्स कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे बेकिंग सोडा या बेकिंग पाउडर आपको छोटा चम्मच आधा डालना है, मतलब एक चम्मच का एक भाग डालना है, मतलब तिहाई का एक भाग डालना है। आप ऐसे थोड़ा सा बस मतलब दो पिंच के करीब इसमें बेकिंग सोडा डाल दीजिएगा या बेकिंग पाउडर डाल दीजिएगा, जिससे कि ये थोड़े फूले फूले और सॉफ्ट भी रहेंगे अंदर से। चार चम्मच यहाँ पे मैं रिफाइंड ऑयल का यूज़ कर रही हूँ, आप यहाँ पे देसी घी का भी यूज़ कर सकते हैं। रिफाइंड इतना मोयन डालना है कि जब आप इसे मिक्स कर कर मुट्ठी से बांधें तो ये मुट्ठी में बंध जाए, तो उसी तरह से ये हमेशा क्रिस्पी रहेंगे और कड़े नहीं होंगे और बहुत tasty बनकर रेडी होंगे। तो इस तरह से अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे, फिर हाथ से मसलते हुए मैदे में मोयन को अच्छे से हमें मिक्स करना है। तो इस तरह से हाथों से मसल देंगे कि सारे इंग्रेडिएंट्स मिक्स हो जाए और जो हमने ऑयल डाला है वो भी अच्छे से मिक्स हो जाए। होली में स्पेशली सभी के घर पे ये बनता ही है, यूपी में तो लगभग सभी के यहाँ बनता है। तो हम लोग छोटे थे तो हमारी मम्मियाँ ये बनाती थी, वो बहुत tasty लगते थे। और इस तरह से महीनों तक इसे रख सकते हैं और कभी कोई गेस्ट आए तो फटाफट आप दे सकते हो निकाल के, और चटपटे tasty होंगे क्योंकि ये मैं सिंपल नहीं मसाले वाले बनाएंगे। तो इस तरह से मिक्स करने के बाद आपको दिखा दूँ, इस तरह से ये मुट्ठी बननी चाहिए। तो ये परफेक्ट है हमारा मोयन। अब थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसका आटे का डो लगा लेंगे। ना ही हमें इसे टाइट रखना है और ना ही ये बिल्कुल सॉफ्ट होगा, एक नॉर्मल डो तैयार करेंगे। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसे हमें मिक्स कर लेना है। पानी पानी भी जो हमको लेना है वो भी नॉर्मल लेना है। तो यहाँ पर इस डो को तैयार कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा डो तैयार हो गया है। तो इसको हम पाँच मिनट के लिए ढक कर रख देंगे। पाँच मिनट बाद मैंने स्लेब पे पूरा डो रख लिया है। आप चाहें तो इसको चौकी के ऊपर, मतलब जो जिस पे हम रोटी बेलते हैं, तो दो से तीन बार में भी इसे बेल सकते हैं। तो मैंने किचन के स्लेब पे फ्रेंड्स इस तरह से मैं पूरा एक साथ ही बेल लूँगी, जिससे कि टाइम भी बचेगा। तो इस तरह से हमें इसे घुमाते हुए बिल्कुल परफेक्ट बराबर करना है और जिसकी वजह से ये बहुत tasty बनेंगे। तो यहाँ पर इस तरह से करने के बाद अग और आप देख लीजिए कि ये इतने ही पतले होने चाहिए, ना ज़्यादा मोटे और ना ज़्यादा पतले होने चाहिए। तो ये इस तरह से दिखेंगे, बस इतनी इसकी लेयर हमें कंप्लीट करनी थी। फिर उसके बाद आप कोई भी ढक्कन लीजिए, तो यहाँ पे एक दवाई का ढक्कन था जिसे कि मैंने इसे अच्छे से क्लीन कर लिया है। फिर उसके बाद इस तरह से काजू को कट करके दिखा रही हूँ। काजू का शेप इस तरह से हमें कट करना है। तो फ्रेंड्स ढक्कन कोई भी ले सकते हैं, छोटा बड़ा जिस हिसाब से आपको बनाना है उस हिसाब से। तो इससे बिल्कुल परफेक्ट नहीं कट रहा है, तो मैं चलती हूँ दूसरा ढक्कन लेकर आती हूँ, फिर उससे कट करके आपको दिखाती हूँ। तो आप जैसे कि कटर भी आता है इसका, आप उससे भी बना सकते हो। तो यहाँ पर मैंने ये पानी की बोतल का ढक्कन इसे ही क्लीन कर लिया है, इसे हम ले लेते हैं और इस तरह से इससे अच्छा बनेगा। कोई भी लीजिएगा ढक्कन, उसका जो मुंह है वो थोड़ा तेज़ होना चाहिए। तो बस इस तरह से इस तरह से हम छोटे-छोटे काजू के शेप में ही बनाकर रेडी कर लेंगे। तो सारे इसी तरह से हमें रेडी करना है और जो आटा एक्स्ट्रा बच जाता है किनारे कटने के बाद, फिर उसको हम लोइया करके फिर बेल कर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ देखिए हमारे काजू तैयार है, ऑयल भी तैयार है। और उसके बाद गैस का फ्लेम मैंने यहाँ पे पहले अच्छे से गर्म करके फिर मीडियम से लो पे रख दिया है। अब इसको हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे, कोई भी चिपकेंगे नहीं, सब एक साथ आप बेल कर रख लीजिए। फिर उसके बाद ऑयल में डालेंगे, सब चीज़ें अलग-अलग हो जाएंगी। इस तरह से हमें इसे फ्राई करना है। हाई फ्लेम पे फ्राई नहीं करिएगा, नहीं तो बाहर से ये ब्राउन हो जाएंगे, अंदर से कच्चे रहेंगे। तो इसे हमें लो टू मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करना है। तो बस इक्वली चलाते रहिएगी, दोनों साइड का कलर एक जैसा ही आए। अगर आप डाल के छोड़ दोगे तो एक साइड ही डार्क हो जाएगा और एक साइड ये लाइट रहेगा। तो बस इस तरह से ये क्रिस्पी काजू हमारे तैयार होकर रेडी होंगे। तो इन्हें हम इस तरह से हिलाते हुए फ्राई करेंगे। तो फ्रेंड्स होली पर आप बनाइए, गेस्ट के को दीजिए, बहुत tasty लगते हैं, हर कोई तारीफ़ करेगा, हर शॉप पर मिलता है, हर शहर में ये हर जगह पे मिलता है। और होली से पहले ही, महीने भर पहले ही हर दुकानों पे ये मिलना शुरू हो जाता है। बेकरी हो या भी परचून की दुकानें हों, सब जगह पे ये मिलते हैं और लोग बड़े चाव से ख़रीदते हैं। तो पता नहीं किस तरह से वो ऑयल से बनाया जाता है, कैसे बनता है, कितने दिन का होता है। तो आप इसे शुद्ध तरीके से अपने घर पे फटाफट बना सकते हो, कोई मेहनत का काम नहीं है, फटाफट ये बनने वाला है और बहुत tasty लगता है, मार्केट से भी ज़्यादा tasty लगता है। एक बार आप ज़रूर बनाना इस तरह से। तो मेरे अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गए हैं तो मैं निकाल लूँगी। दूसरा बैच भी इसी तरह से तैयार करके मैंने डाल देंगे इसमें और उसको भी हम इस तरह से तल लेंगे।
और जो मार्केट का आप लाओगे उसका टेस्ट देखिएगा और जिस तरह से मैं बना रही हूँ आप इसका टेस्ट देखिएगा, बहुत अलग होगा, बहुत tasty होगा। आपको यही अच्छा लगेगा क्योंकि मार्केट में एक अलग सी हीक आती है क्योंकि कई दिन का हो जाता है वो चीज़ें। और आप जब फ्रेश बनाते हो तो उसका टेस्ट अलग रहता है। तो ये इतने सॉफ्ट रहेंगे, बाहर से क्रिस्पी अंदर से ये सॉफ्ट रहेंगे और कड़े नहीं होंगे। आप मेरी तरीके से एक बार ज़रूर बना के देखना। तो मेरे सारे काजू बनकर रेडी हो गए हैं। तो चलिए इन्हें बनाते हैं चटपटा। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलिएगा और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ पर आधा चम्मच लाल मिर्च डाली है, ये थोड़ी सी तीखी है क्योंकि चटपटा बनाना है। आधा छोटा चम्मच मैंने चाट मसाला, आधा छोटा चम्मच मैंने यहाँ पे काला नमक डाला है। इन्हों इस तरह से हम सब चीज़ों को सौटे कर लेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे कि सारे मसाले इक्वली गरम गरम में ही मिक्स करने हैं, जिसपे कि इसमें थोड़ा भी ऑयल होगा तो उससे सारे मसाले अच्छे से चिपक जाएँगे। बिल्कुल ये देखिए, सारे मसाले अच्छे से हमारे चिपक गए हैं। चलिए इसे हम एक प्लेट में सर्व कर लेते हैं। tasty से बन गया ये नाश्ता और बहुत tasty लगती है ये। तो ये देख रहे हैं इक्वली हमारे सारे काजू पे अच्छे से मसाला कोटिंग हो गई है। बहुत tasty हमारे काजू मसाला बनकर रेडी हुए हैं फ्रेंड्स। तो इस होली को स्पेशल बनाइए और ये masala kaju ज़रूर बनाइए फ्रेंड्स। आपको बहुत पसंद आने वाली है ये रेसिपी, तो ट्राई ज़रूर करना और रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ कमेंट करके बताना कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगती है फ्रेंड्स। तो बहुत tasty ये बने हैं और क्रिस्पी बने हैं, आपको मैं दिखा दूँ तो बहुत चटपटे ये काजू मसाला बने हैं, सबको मेरे घर में तो बहुत पसंद आए। तो आप भी ट्राई करो, आपके भी गेस्ट और फैमिली खुश हो जाएगी। तो मिलते हैं नई रेसिपी के साथ नई वीडियो में। फ्रेंड्स सब्सक्राइब करना ना भूलना और बेल आइकन का बटन जरूर दबाना। तो मिलते हैं नई रेसिपी के साथ नई वीडियो में। Thanks for watching this video. Bye bye.